Hey guys, this is Sonam and once again welcome back to another blog. तो अभी ना दोपहर का टाइम हो रहा है और सुबह से बहुत ज़्यादा बिजी थे क्योंकि आज घर को पूरा क्लीन करना था ना, तो सुबह से उसी में पूरा टाइम निकल गया। 1-2 घंटा तो आराम से लग गया क्योंकि वीकेंड में ना पोछा वोछा भी लग जाता है तो उसमें भी थोड़ा टाइम लग जाता है। और अभी हमारा फाइनली नाश्ता भी हो गया, पूजा भी हो गया, हम लोग नहा कर रेडी हो गए। और अभी वेदर देखिए कितना ठंड है, बाहर लगता है बारिश का पूरा माहौल बना हुआ है लेकिन बारिश हो नहीं रहा है अभी। और ना बाहर अभी बहुत ठंड है, एकदम निकलने का ना बिल्कुल मन नहीं हो रहा है। और सामान भी लाना है तो जाना ही पड़ेगा बाहर, लेकिन देखते हैं अभी थोड़ी देर बाद जब शाम होगा ना तब बाहर जाएंगे। तो बाबू का अभी नेल कट हो रहा है और कुछ ग्रॉसरी भी लाना है, तो अभी हम जाएंगे, थोड़ा अभी आराम करेंगे और फिर उठने के बाद देखते हैं। अभी चाय पीने का ना बहुत मन हो रहा है क्योंकि बाहर वेदर देखिए कितना मतलब ठंड है। देखिए ये मेरे पीछे दिख रहा है, ये अभी का वेदर बहुत बहुत ठंड है, कहीं निकलने का मन नहीं हो रहा। अभी हम लोग एक्चुअली प्लान था कुछ बाहर निकलने का, लेकिन आज तो कहीं नहीं निकल पा रहे हैं। देखते हैं कल कहाँ जाते हैं। तो अभी घर में ही रहेंगे, आज घर का काम करेंगे और खाना बनाएंगे अच्छा सा, और क्या करेंगे बाहर जाएंगे, जो सामान है वीकेंड का ना वो ला करके रख देंगे ग्रॉसरी का। तो चलिए अभी चलते हैं आराम करने और दिखाते हैं बाबू अभी सो रहा है। अभी उसका नेल कट हो रहा है और उसका जब नेल कट हो जाएगा ना तब वो अभी सोएगा। और जब तक वो सो रहा है ना तब तक हम भी थोड़ा देर आराम करने का मौका है कर लेते हैं, क्योंकि एक बार जब वो उठ जाएगा तो फिर उसके बाद सोने नहीं देगा। तो और यहाँ पे देखिए बाबू यहाँ सो रहा है और इसका नाखून कट रहा है, बहुत बड़ा हो गया था और मेरे से नहीं कटता, हमको बहुत डर लगता कट करने में। तो ये इसका नाखून कट हो रहा है और उठने के बाद इसका फिर से बदमाशी स्टार्ट हो जाएगा। और अभी जब साफ सफाई की है ना तो देख पता नहीं क्यों यहाँ पे ना कुछ ज़्यादा स्पेस दिख रहा है। वैसे स्पेस तो ज़्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि जो था वही था, लेकिन अभी मुझे ऐसा लग रहा है ना कि स्पेस थोड़ा ज़्यादा हो गया है क्योंकि इसको ना हम थोड़ा अंदर शिफ्ट कर दिए और इसका जो वायर था ना वो पीछे से ला दिए हैं, तो क्या हुआ आगे से थोड़ा खाली खाली सा लग रहा है। तो अच्छा है इतना ज़्यादा स्पेस हो गया, क्योंकि ऐसे भी हमारा किचन ना थोड़ा छोटा है तो स्पेस का थोड़ा प्रॉब्लम होता है क्योंकि सब बाहर ही रखना पड़ता है ना, तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। लेकिन क्या कर सकते हैं, ऐसे ही मैनेज करना है। और इसमें भी बहुत टाइम लगा, किचन को भी फिर से पूरा साफ़ करना पड़ा ना, क्योंकि डेली तो हो नहीं पाता है, वीकेंड ही है तो सैटरडे संडे में ना एक दिन ऐसे ही चला जाता है। एक दिन साफ सफाई में सामान, ग्रॉसरी, ये वो, और एक दिन मिलता है घूमने के लिए। लेकिन अभी ना 2-3 वीक से कहीं नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि वेदर ऐसा कर रखा है ना कि कहीं जाने का मन नहीं होता और अभी कहीं निकल भी नहीं सकते ऐसे वेदर में, तो इसलिए कहीं नहीं निकल रहे हैं। तो आपको बाहर का ब्लॉग देखने नहीं मिल रहा होगा, जब जाएंगे तो डेफिनेटली हम आपको दिखाएंगे बाहर का।
और अभी यहाँ पे बाबू को सुलाया जा रहा है।
और ये सो गया अभी, इसको भी ना अभी जुकाम आ रखा है, अभी बाबू को और हमको दोनों लोग को जुकाम है, और वेदर की वजह से, क्योंकि देखिए अभी बहुत गजब का वेदर है, मतलब इतना चेंज हो रहा है ना तुरंत तुरंत कि किसी का भी तबीयत ख़राब हो सकता है इसमें। और हम लोग तो कभी पिछले कुछ दिन से बाहर भी नहीं निकले हैं, तो बाहर निकलते तबीयत ख़राब होता तो सोचते भी, लेकिन घर में ही तबीयत ख़राब हो गया, इसलिए लग रहा है क्योंकि ना एक दिन खिड़की थोड़ा खुला रह गया था, इसकी वजह से लगता है कि थोड़ा ठंड लगा है, तो थोड़ा जुकाम हो गया है मेरे को और बाबू दोनों लोग को। अभी हीटर भी हम लोग ऑन करके रखे हैं तो ठंडा तो नहीं लग रहा है, लेकिन वही है कि बाहर से पता नहीं चलता है, लेकिन अंदर से वो ना जो होना होता है वो हो जाता है। तो अभी देखते हैं, 2-3 दिन तो लगेगा ही छूटने में, अभी पिछले 2-3 दिन से ऑलरेडी है। तो अभी जा रहे हैं, थोड़ा देर आराम करेंगे, फिर उठने के बाद चाय पियेंगे, क्योंकि अभी भी मन कर रहा है चाय और कॉफ़ी लेने का, लेकिन अभी नहीं लेंगे क्योंकि तुरंत खाना खाया है ना, तो खाना खाने के बाद अभी ना तुरंत नहीं पीना चाहिए। और हम राइस भी खाए हैं तो राइस के बाद चाय ऐसे भी नहीं पीना चाहिए, तो थोड़ा देर रुक करके फिर उसके बाद बनाएंगे।
और अभी बाबू बाहर जाने के लिए पूरा रेडी हो गया है।
ओए ओए मत काटो, वैसे मत करो, नहीं नहीं,
हे हे,
ओ चोट लग जाएगा बाबू, नहीं।
सब फेंक दिया देखो।
बाहर जाने पे ना इसका मुंह पूरा बंद रहता है और अंदर आने के बाद स्टार्ट। अब इसको पूरा ये अरेंज करेगा। बाकी का सामान ना जो ठंडा वाला था सब हम फ्रीज में डाल दिए हैं, बस 2-3 सामान बाहर छोड़े हैं क्योंकि पता है कि ये फिर से यही करने वाला है। अभी हम बाहर से सामान लेकर आ गए और जो ज़रूरत के सामान था ना ग्रॉसरी, जैसे यहाँ पे देखिए पानी है, फ्रूट्स है, ये सारी चीज़ें यही सब अभी लाए हैं। और बाहर ना मौसम बहुत ख़राब हो रखा है, पूरा बारिश हो रहा था, इसलिए हम शूट नहीं किए ज़्यादा कि बारिश में कैमरा भी भीग सकता है। और इसके बाद अभी जा रहे हैं खाना बनाएंगे और खाने में है ना चिकन कोरमा और फ्राइड राइस बनाएंगे, तो वो मन है अभी बनाने का। ये पहले खाना बनाते हैं और उसके बाद फिर आपसे मिलते हैं। ये देखिए रात को ना रूम से बाहर का कितना अच्छा व्यू दिखता है यहाँ से। और देखिए अभी भी बारिश हो रहा है, बोले थे ना अभी बाहर गए थे, बारिश हो रहा है। और ये रहा बस, और बहुत अच्छा लगता है अगर लाइट ऑफ करके आप यहाँ अगर बेड पे बैठे रहे ना तो आपका टाइम पास हो जाएगा। यहाँ से लोग आते जाते दिखते रहते हैं, अभी कम लोग दिखेंगे आपको। देखिए एक आदमी दौड़ता हुआ वहाँ पे जा रहा है, ये देखिए नीचे जूम करते हैं, दिखा, क्योंकि बारिश हो रहा है। हे गाइस, तो अभी हम जा रहे हैं बनाने चिकन कोरमा, जो कि ये सान कोरमा मसाले से बनाएंगे। और ये जो रेसिपी है ना बहुत इजी है और बहुत जल्दी बन जाता है। और सान का जो मसाला होता है ना बहुत टेस्टी होता है और ये रेसिपी बहुत इजी है, बहुत जल्दी बन जाता है। तो चलिए हम फटाक से इसको बनाएंगे। और सबसे पहले इसको बनाने के लिए ना प्याज को फ्राई करना है, तो हम यहाँ पे प्याज को ऐसे कट कर लिए हैं। अब बस ये गोल्डन ब्राउन होगा ना तब तक हम इसको फ्राई करके और बाहर निकालेंगे। और वहाँ देखिए बाबू अभी आपको दिख रहा होगा, वहाँ पे वो टीवी देख रहा है बैठ करके। तो जब तक बाबू बिजी है तब तक हम फटाक से इधर अपना खाना बना लेते हैं। गोल्डन ब्राउन हो जाएगा ना तब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पे ये ऑनियन जो ये फ्राई हो रहा है तब तक हम अभी प्याज कट करेंगे, क्योंकि हमको चावल को है ना वो फ्राई करना है, ज़्यादा कुछ नहीं डालना है उसमें। ऑनियन हो गया, ग्रीन चिली हो गया, थोड़ा सा धनिया पत्ता, ये सब डाल करके और उसको थोड़ा सा चावल को ना फ्राई करेंगे। तो चावल हमारा एक साइड बन गया है और ऑनियन फ्राई हो रहा है। अगर आपको बीच में रोटी वोटी बनाना है तो आप वो भी साइड में बाकी का काम कर सकते हैं। ये देखिए ये ऑनियन जो है ना ये फ्राई हो गया है। इसको ना ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो उससे भी उसका टेस्ट में ना डिफरेंस आ जाता है। तो इसको थोड़ा सा ब्राउन जैसे ऐसा होना, बिल्कुल ऐसा ब्राउन करना है और इसको निकाल लेना है। अभी इसको हम ठंडे होने के लिए कुछ देर बाहर रखेंगे और उसके बाद ना मिक्सी जार में इसको दरदरा पीसना है, पूरा पेस्ट नहीं बनाना है। और उसके बाद जो कढ़ाई में जो तेल बचा हुआ है, ये मेरा 1 kg chicken है, अच्छे से वॉश करके रखा हुआ है, इसको हम डायरेक्ट इसमें डालेंगे। थोड़ा सा इसका कलर चेंज होगा, जैसे ही थोड़ा सा वाइट ये टर्न होगा ना उसके बाद हम इसमें दही को ऐड करेंगे। ये है दही और इसको हम निकालेंगे एक बाउल में। दही जो है ना ये खट्टा ज़्यादा नहीं होना चाहिए, फ्रेश दही आप यूज कीजिए। और एक पैकेट के लिए यहाँ पे हाफ कप दही लेना है, लेकिन हम हाफ से थोड़ा ज़्यादा लेंगे क्योंकि मेरा दही खट्टा नहीं है ज़्यादा। और हाँ, अभी ना चिकन फ्राई हो रहा है तो हमारा जो गैस का फ्लेम है ना वो हाई है, तो ध्यान से, क्योंकि हमको दही ऐड करना है और अगर फ्लेम हाई रहेगा, ज़्यादा गर्म में दही डालेंगे ना तो फटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो हम फ्लेम को लो कर देंगे और 2 मिनट रुक के अब इसमें ये इतना है ना, हाफ कप से थोड़ा ज़्यादा है, इतना दही को हम ऐड करेंगे।
और ये देखिए, ये शान कोरमा मसाला है ना, ये पूरे एक पैकेट हम यूज करेंगे। दही को ना हमको फेंटने का ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ा है क्योंकि मेरा दही ऑलरेडी थोड़ा लिक्विड फॉर्म में है, मतलब योगर्ट है। पूरा जो थिक दही होता है ना वो नहीं था। अगर आप थिक दही लेते हैं ना तो उसको अच्छे से फेंट ले, फिर इसमें डालें। ये देखिए अभी इसमें हम दही और मसाले को ऐड किए हैं। अभी कुछ इस तरीके का दिख रहा है। अब हम इसको ढक करके 20 मिनट तक अच्छे से इसको कुक करना है। अभी हम मसाले और दही को डाल करके इसको ढककर छोड़ दिए हैं। 20 से 25 मिनट तक इसको अच्छे से अभी कुक करना है। और तब तक साइड में हो।
और अभी इस स्टेज पे जो हम प्याज का थोड़ा दरदरा जो पीसे थे ना उसको यहाँ मिक्स कर दिए हैं और जिंजर का ना थोड़ा जूलियन फॉर्म कट करके और इसमें मिला दिए हैं। और फाइनली ये चिकन कोरमा बनकर रेडी हो गया।
इसमें थोड़ा हम घी डाले हैं और जीरा डाले। ये यहाँ पे हम हरी मिर्च डालेंगे और ये लहसुन। और ये यहाँ पे फ्राइड राइस भी बनकर रेडी हो गया। तो गाइस हमारा खाना भी हो गया और हम लोग खाना वाना खा लिए हैं और वीडियो एंड करना भूल गए थे। तो अभी रात का बज रहा है 12 और अभी हमको वीडियो एडिटिंग करना है। तो अभी हम जा रहे थे वीडियो एडिटिंग करने, तो देखे एंडिंग है ही नहीं। तो I hope आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो और अगर पसंद आया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमें इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो करें। बाबू का भी आईडी है I am Shaurya Pandey और मेरा आईडी है sonam swaraj 95 एंड वहाँ पे जाकर के आप हम लोग को फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching, bye. और देखिए रात को यहाँ बाबू खेल रहा है, इसको सोना वोना है नहीं। अभी ये पूरा जगेगा 2 बजे रात तक और सबको जगाएगा। बाबू से बाय, बाबू से bye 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 bye.
Bye.
सो जाओ, सो जाओ बाबू, बहुत लेट हो गया, 1 बज रहा है बेटा, सो जाओ सो जाओ। हाँ सुबह उठना है ना, चलो सोते हैं हम लोग, आ जाओ आ जाओ इधर। नहीं अभी ये नहीं सोने के मूड में दिख रहा है, अभी ये जगाएगा 1-2 घंटा और।